हेलो एवरीवन, चलिए आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ खरबूजा यानी कि muskmelon के बहुत ही आसान एकदम से टेस्टी सी रेसिपी। एक बार इस तरह से ज़रूर बनाइएगा, गर्मियों के मौसम में इसे बनाना तो बनता ही है, बनाना भी बहुत आसान है। तो बस हमें करना क्या है, इस तरह से ये जो खरबूजा है इसको क्या करना है, ऊपर से इस तरह से कट कर लेना है। पूरा बीच में से हमें कट नहीं करना है, बस ऊपर का ये जो है ना इस तरह से हमें हटाना है। तो इस तरह से देख सकते हैं मैंने कुछ ज़्यादा ही ऊपर से हटा दी थी, तो इसको थोड़ा सा और क्या करेंगे कि कट कर लेंगे। तो हमें इसको क्या करना है कि इसका बीज जो है पूरा निकालना है। तो इस तरह से मतलब हल्का सा, मतलब नीचे एकदम से आधा पर नहीं, आधा से थोड़ा ऊपर ही हमें क्या करना है कि इस तरह से कट कर लेना है। देखिए बहुत ही आसानी से ये कट हो जाता है, इसमें ज़्यादा कुछ ताम झाम नहीं है। अगर अच्छे से पका रहेगा तो बहुत ही आसानी से ये कट हो जाएगा। देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से कट हो चुका है। बस इसको करना क्या है कि ये जो बीज है इसको क्या करना है कि हमें निकाल लेना है बाहर। तो इसको किसी भी स्पून की मदद से आप निकाल लेंगे ना, बहुत ही इजीली ये निकल जाएगा। तो देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से ये जो है पूरा निकल गया इसका बीज। देखिए तो ये अच्छे से निकल चुका है। तो अब इसको करना क्या है कि हमें इसके जो अंदर का जो पल्प है यानी कि जो खरबूजा है इसको भी क्या करना है कि हमें निकालना है। तो पहले क्या करेंगे कि इसको किसी भी चा, चाकू से क्या करेंगे कि इस तरह से कट लगा लेंगे जिससे कि निकालने में आसानी हो। इसके बाद जो है ये स्पून से ही हमें निकाल लेना है। स्पून से निकालेंगे तो काफ़ी अच्छे से निकल जाएगा। पहले चाकू से कट लगा लेंगे जिससे कि निकालने में काफ़ी ज़्यादा आसान रहता है। तो इस तरह से हमें निकाल लेना है, एकदम से पूरा भी नहीं निकालना है। देखिए इस तरह से एकदम से बढ़िया सा बाउल सा शेप आ गया है। देखिए तो इस तरह से निकाल लेंगे, एकदम पूरा नहीं निकालेंगे, नहीं तो ये पतला हो जाएगा ना फिर, मतलब इसमें और भी हम कुछ बनाने वाले हैं इसलिए पूरा नहीं निकालेंगे। इसके बाद जो है क्या करना है कि ये जो हमने muskmelon का ये जो निकाली हुई है इसको क्या करना है कि हमें डाल देना है मिक्सी के जार में, क्योंकि इसको हमें पीसना है। तो इसको इसमें डाल मीठा डालना है, जिसके लिए मैंने यहाँ पर मिश्री पाउडर का यूज़ करी है। जो धागे वाली मिश्री होती है इसी का पाउडर मैंने डाली है। तो लगभग तीन से चार चम्मच डाल देंगे। मीठा अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसके बाद जो इसमें मैंने यहाँ पर दूध डाल दी है। तो दूध डाल करके इसको जो है क्या करना है कि हमें पीस लेना है। तो इस तरह से देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से ये पीस चुका है, देख सकते हैं। तो दूध डालेंगे और पीसेंगे ना तो मतलब एक दो बार मिक्सी रोक रोक कर चलाएंगे तो काफ़ी अच्छे से ये पीस जाता है। देखिए इसके बाद जो यहाँ पर मैंने एक कटोरी ले ली है, इसके ऊपर जो यहाँ पर हमने muskmelon का ये जो बाउल बनाई हुई है इसको इस तरह से डालेंगे, इस तरह से हिलाएंगे काफ़ी अच्छे से। ये देखिए चारों तरफ रोटेट हो रहा है। तो इस तरह से अब इसी में क्या करना है कि हमें डालना है आइस क्यूब। तो इस तरह से इसको हमें ठंडा ठंडा बनाना है, तो आइस क्यूब्स डालना तो बहुत ज़रूरी है। चाहे तो ठंडा पानी भी डालेंगे, लेकिन यहाँ पर पानी का यूज़ नहीं करेंगे। इसके बाद जो है ये जो हमने muskmelon shake बनाई हुई है इसमें अंदर में हमें सारा डाल देना है। इसके अंदर मैंने दो चम्मच सब्जा सीड्स का बीज जो है मतलब डाली हुई है। वीडियो पता नहीं कैसे मतलब रिकॉर्ड नहीं हो पाया है।
तो इस तरह से दो से तीन चम्मच या फिर मतलब भींगा हुआ है जो फुला हुआ होता है इसमें डाल देंगे। इससे बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट भी आता है और गर्मियों में इसे खाना तो बनता ही है, बहुत हेल्दी होता है। तो इसके ऊपर थोड़ा सा मैंने खरबूजा इस तरह से काट करके इसके ऊपर डाल दी है। थोड़े से इसके ऊपर मैंने पसंद के ड्राई फ्रूट्स जो है इसमें डाल दी है। चाहे तो इसमें पीस भी सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मैं छोटे छोटे मैं क्या कर रही हूँ कि इस तरह से पीसेस में मैंने काट ली है और इसमें इस तरह से इसके ऊपर डाल देंगे। थोड़ा सा यहाँ पर मैंने जैसे ड्राई फ्रूट्स में मैंने काजू, किशमिश और पिस्ता है जो मैंने इसमें डाली हुई है, बादाम भी है जिसको मैंने घीस ली है। तो इस तरह से क्या करेंगे, इसके ऊपर डाल देना है। थोड़ा सा यहाँ पर टूटी फ्रूटी जो है डाल देंगे जिससे कि एकदम से प्यारा सा इसका लुक आ जाए। तो इस तरह से हमारा एकदम से हेल्दी सा muskmelon shake जो है बन करके तैयार हो चुका है और इसको इसी बाउल में सर्व करेंगे, यानी कि इसी में पिएंगे। तो इस तरह से एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। चाहे तो इसको ग्लास में भी डाल के पी सकते हैं, बस मैंने इसको इस तरह से वीडियो में मैंने बना दी है। तो इस तरह से अब यहाँ पर मैंने बना करके तैयार कर लिए। देखिए कितना बनाना जो है बहुत आसान है, बहुत टेस्टी बन करके तैयार हुआ है, हेल्दी भी है। तो गर्मियों में इसे ठंडा ठंडा बनाएं और पिए, बनाना भी बहुत आसान है। एकदम से टेस्टी सा हेल्दी सा muskmelon shake की रेसिपी कैसी लगी कमेंट ज़रूर करिएगा। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.